आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि एल्बो सेन्टर कैसे निकालते हैं। तो एल्बो सेन्टर निकालने के लिए आपको कैसे नाप के निकालते हैं, तो आज के वीडियो में ये जानेंगे कि इसका एल्बो सेन्टर कितना होगा। आप किसी भी पाइप का एल्बो का आप किसी कितना भी डाया का हो, आप बहुत ही आसानी से मालूम कर सकते हैं कि इसका एल्बो सेन्टर कितना है, कितना डिग्री में है। तो आइए हम लोग निकाल के चेक करते हैं कैसे निकाला जाता है। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए। सबसे पहले देखिए, आपको स्केल या लाइन डोरी आपके पास होना चाहिए और टेप होना चाहिए। तो इसको निकालने के लिए देखिए, एक स्केल आप ऐसे पकड़िए, ये फेस टू फेस ऐसे पकड़ के, और सेम एक और ऐसे पकड़िए स्केल, दो स्केल आपके पास होना चाहिए। और ये जो है ना, ये आप सेंटर मार लेंगे तो और बेस्ट है। मैं थोड़ा फास्ट बता रहा हूँ इसलिए सेंटर अंदाज में पकड़ेगा, बस इसके सेंटर में आपको पकड़ना है। और ये सेंटर में स्केल पकड़िए या लाइन डोरी ऐसे पकड़ सकते हैं, लाइन डोरी और स्केल दोनों साथ में भी पकड़ सकते हैं। ऐसे पकड़ के आपको और एकदम ये टच होना चाहिए, और टच होने के बाद आप टेप से पूरा टच होना चाहिए और ऐसे आप नाप सकते हैं। ये आप देख सकते हैं कितना है, ये आपका ये है 95 है, ठीक है। ऐसे आप सेंटर में भी नापेंगे तो इसका अंदर का ये जो रेडियस है ये मिल जाएगा। तो ऐसे आप नाप लेंगे एक फेस तर, ये कितना आ रहा है, 95 आ रहा है, ठीक है। तो 95 आ रहा है, मैं लिख लेता हूँ अभी इसका रेडियस अंदर का, ये 95 आया, ये 95 आया रेडियस इसका। तो 95 आया तो आपको क्या करना होगा, इसका जो ओडी है ना, ये आउटर डाया, ये आउटर डाया इसका मालूम करेंगे कितना है। तो आ, आप देख सकते हैं आउटर डाया इसका 114 है, एक सौ चौदह एम एम है इसका आउटर डाया। तो आउटर डाया इस देखिए इसका ये आउटर डाया 114 है, तो इसका हाफ लेंगे तो 57 आएगा। तो 57 प्लस प्लस ये 95 आया, यहाँ से जो चेक किए थे आप ये, तो इसका जो रेडियस आया था अंदर का 95, ये हाफ ओडी प्लस करेंगे इसमें 95, 95, तो आपका एक सौ बावन एम एम आ गया। तो एक सौ बावन एम एम आ गया तो आपको क्या करना है, देखिए इसका एक सौ यानी एल्बो सेन्टर इसका एक सौ बावन एम एम आ गया, 152 आपका एल्बो सेन्टर निकल के आ गया। अगर आपको बाहर का रेडियस पता करना है तो 95 में आपको इसका 114 इसका आउटर डाया प्लस करेंगे तो आपको ये आउटर रेडियस मिल जाएगा। तो ऐसे ही आपको ये सब निकालना है। और ये आपको मालूम होना चाहिए कि एक इंच का एल्बो सेन्टर स्टैण्डर्ड रेडियस का आपको 38.1 यानी 38.1 होता है। तो आपको जितना इंच का निकालना होगा और आपको चेक करना होगा, डाउट जो है आपका क्लियर करना होगा। तो एक जितना इंच का निकालना है 38.1 से गुणा करेंगे, जैसे 4 इंच का निकालना है तो 38 पॉइंट, जैसे ये इसका आउटर 4 इंच का ये है एल्बो सेन्टर, अभी मैं आपको निकाल के दिखाया। तो आपको जैसे अड़तीस पॉइंट वन, अड़तीस पॉइंट वन इंटू चार है, तो आपका एक सौ बावन एम एम निकल के आ गया। तो ऐसे ही आप बहुत ही आसानी से एल्बो सेन्टर पता कर सकते हैं, नाप के भी निकाल सकते हैं। जितना इंच का निकालना है आप इसी फार्मूले से बहुत ही आसानी से निकाल सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए। कुछ भी पूछना है तो आप कमेंट करके लिखिए, मैं कोशिश करूंगा उसका रिप्लाई देने के लिए।